तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, कहते हैं A and B are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio three is to two. Okay, Mrs A, देखो बेटे पार्टनर यहाँ पे ए और बी थे, कहते हैं Mrs A has given a loan of rupees twenty thousand to the firm. देखा आपने, ये लोन मिसेज ए ने दिया, मतलब ये आउटसाइडर लोन था, याद रखना बच्चों, to the firm. Also obtain a loan rupees ten thousand from B. देखिए मिसेज ए ने फर्म को लोन दिया twenty thousand to the firm और टेन थाउजेंड लोन बी से लिया। इन दोनों में पता है फर्क क्या है बेटा? देखिए पहले मैं क्वेश्चन तो बाद में करेंगे, पहले आप समझ लें, कंसेप्ट समझ लें। दो पार्टनर थे ए और बी, राइट। ये दो पार्टनर्स हैं बच्चों, एक लोन मिसेज ए ने दिया है, मिसेज, मिसेज तो सर लिखा ही नहीं आपने, अच्छा सॉरी बेटा मैं मिसेज लिख देता हूँ, हाँ मिसेज लिखना था, एम आर एस मिसेज लिखना था, Mrs A's loan, Mrs A ने फर्म को दिया, मिसेज एज लोन था, इसे हम कहते हैं बच्चों आउटसाइडर्स, आउटसाइडर्स लोन, राइट। एक लोन मिस्टर बी ने दिया, mister B's, B's loan, mister B ने लोन दिया, ये ए, मिसेज एज लोन था, ये मिस्टर बीज लोन था, ये पार्टनर्स लोन है। अब आप कहेंगे सर दोनों में क्या फर्क है? देखो बेटा, जो ये है ना हमारे पास, जो ये मिसेज ए है, ये आउटसाइडर है, ये पार्टनर नहीं है, बट आप you see ए और बी दो पार्टनर थे, बी ने लोन दिया फर्म को, ये पार्टनर है। दोनों में फर्क क्या है बच्चों? जो मिसेज है वो आउटसाइडर है और जो बी है वो पार्टनर है। ये इस तरह से आप पढ़ना ध्यान से क्वेश्चन को। कहते हैं the firm was dissolved, okay, and its assets were realised for rupees twenty five thousand. ठीक है जी, हमें एसेट सोल्ड करके कितने पैसे मिले बच्चों? एसेट सोल्ड या रियलाइज करके आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज कैश मिल गया। ओके ठीक है जी। कहते हैं state the order of payment of Mrs A's loan and B's loan with reason. देखो बेटा, ये हमने थ्योरी में मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो, at the time of theory मैंने आपको एक चीज बताई थी, order of payment, order of payment dissolution की जब थ्योरी हमने की थी बच्चों, तो उसमें एक टॉपिक किया था हमने ऑर्डर ऑफ पेमेंट, मतलब सबसे पहले पेमेंट किसको करनी है, तो सबसे पहले पेमेंट होती है आउटसाइड लाइबिलिटीज को होती है, उसके बाद पेमेंट हम करते हैं पार्टनर्स के लोन को, पार्टनर्स लोन पे करेंगे, और उसके बाद अगर पैसे बचते हैं तो फिर हमने पार्टनर्स की कैपिटल वापस करनी है। ये ध्यान रखना, कैपिटल वापस करना। मतलब इस तरह से हम पेमेंट्स करते हैं बच्चों, ये आप याद रखना, जब भी आपने पेमेंट करनी है इस तरह से करनी है। तो अब आपके पास 25,000 रुपीज थे, देखो बेटा यहां देखिए ध्यान से, we have 25,000 rupees, तो कैसे पेमेंट करेंगे? तो यहां पे आउटसाइड लायबिलिटी में क्या है हमारे पास, तो मैं बता दूं आपको, मिसेज, मिसेज एज लोन, ये आउटसाइड लायबिलिटी है, और पार्टनर लोन में क्या है, बीज लोन, और ये तो है नहीं बेटे। तो 25,000 को आप कैसे पे करेंगे, अब मैं बता देता हूं आपको। मिसेज ए से लोन लिया 20,000, तो हम क्या करेंगे, इस 25 में से 20 तो हम पे करेंगे मिसेज एज लोन, और जो 5 बच गया वो किसको मिल जाएगा, पार्टनर बी को। इस तरह से पेमेंट करेंगे। मतलब जब भी आपके सामने क्वेश्चन आए तो आपको ये याद रहे ऑर्डर ऑफ पेमेंट क्या है। बहुत आसान था मेरे लिए आपको ये आंसर करना कि भाई 20 हम पे करेंगे मिसेज ए को और 5000 पे करेंगे मिस्टर बी को, लेकिन कंसेप्ट भी तो समझाना था ना बच्चों कि जो भी हम पेमेंट करते हैं उसकी ऑर्डर, उसका ऑर्डर क्या है। जो भी आप लाइबिलिटी पे करते हो, जब आप फर्म को डिसॉल्व करते हो, उस लाइबिलिटी को पे करने का ऑर्डर क्या होता है। तो ऑर्डर क्या है, ये ऑर्डर है। पहले हम आउटसाइड लाइबिलिटी पे करेंगे, उसके बाद पार्टनर्स लोन पे करेंगे और फिर पार्टनर्स कैपिटल। इसमें कहते हैं कि आप रीजन भी दीजिए। लो भाई आपसे रीजन भी पूछ लिया, ये तो बता दिया हमने किसको पहले पे करो। रीजन आप लिखेंगे एज पर सेक्शन 48, एज पर आप नोट कर सकते हैं, as per section 48 of the Indian Partnership Act 1932, I repeat, as per section 48 of Indian Partnership Act 1932, outsiders loan या आउटसाइड लायबिलिटीज इन ब्रैकेट लिख सकते हैं, या that is Mrs A's loan, 20,000 will be paid first, 20,000 will be paid first, and after that B's loan will be paid, B's loan will be paid from available cash, that is 5,000. यानी आपने ये जो ऑर्डर ऑफ पेमेंट है बच्चों, ये जो ऑर्डर ऑफ पेमेंट हमने किया, ये इंडियन, इंडियन पार्टनरशिप हमारी जो एक्ट है, एक्ट है 1932, उसका सेक्शन है 48, उसमें ये गिवन है कि हमने सबसे पहले आउटसाइड लायबिलिटी पे करनी है, फिर पार्टनर्स लोन पे करना है और फिर पार्टनर्स कैपिटल। तो इसीलिए हमने क्या किया, 25 अवेलेबल कैश में से first we pay to Mrs A, Mrs A's loan, after that B's loan. इस तरह से क्वेश्चन करने बच्चों हमने ट्राई, तो आप ये नोट कर लीजिएगा। मतलब आपको खाली आंसर नहीं करना मेरे बच्चों, आपको कंसेप्ट भी क्लियर होने चाहिए कि ऐसा क्यों कर रहे हैं।
25 कैश था, उसमें से आपने 25 कैश में से आपने सिर्फ बीस हजार रुपये तो ए, मिसेज ए को ही पे कर दिए और बी को सिर्फ 5 ही मिले हैं। मतलब ए, मिसेज ए का तो फुल, फुल लाइबिलिटी पे हो गई, फुल पेमेंट हो गई, फुल पेमेंट, और इसको फुल पेमेंट हुई नहीं है। तो ऐसा क्यों? सेक्शन 48 कहता है कि पहले आउटसाइड लाइबिलिटी पे करिए और बाद में जो अवेलेबल कैश होगा, जो बचेगा, उससे पार्टनर लोन पे करिए। और अगर पार्टनर लोन पे करने के बाद भी पैसे बचेंगे तो पार्टनर्स कैपिटल पे होगी, अदरवाइज नहीं। That's it. लो भाई, हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं। मुझे उम्मीद है आशुतोष आपको समझ आ रहा होगा। अब अगले पॉइंट पे आते हैं बच्चों। हाँ सर आइए। On dissolution of firm its balance sheet revalued total creditors 50,000। Okay भाई, हमारे पास, अ, 50,000 क्रेडिटर थे, टोटल कैपिटल हमारी 48 की है, कैश बैलेंस 3,000 का है, it asset were realised rupees 12% less, asset 12% less पे हो रही। देखो बेटा, आपको याद होगा जब हम क्रेडिटर प्रिपेयर, अब आप ना रफली कर लिया करो, रफली प्रिपेयर कर लिया करो, क्योंकि आपको तो सिर्फ क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर करना है, क्वेश्चन नंबर 2 का मुझे आंसर निकालना है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, कहते हैं हमारे पास देखो जो हम क्रेडिटर प्रिपेयर करते हैं बच्चों, तो लाइबिलिटी क्लोज करते हैं तो क्रेडिटर हमारे इस तरफ आ जाएंगे 50,000 रुपीज़ के। ये एक मैंने रफली क्या किया, रियलाइजेशन का बना लिया, 50 क्रेडिटर आ गए, टोटल कैपिटल बेटे यहाँ पे इसका यूज़ है नहीं 48, टोटल क्रेडिटर हमारे पास 50,000 के थे, टोटल कैपिटल थी हमारे पास ये। देखो अगर एक बैलेंस शीट में बनाऊँ, छोटी सी बैलेंस शीट बताऊँ मैं आपको, क्वेश्चन की बैलेंस शीट, तो हमारे को क्रेडिटर कितने गिवन थे sir 50,000, and total capital कितनी गिवन थी 48, कहने का मतलब ये था, और कैश कितना गिवन था हमारे पास, आ, 3,000। ये मैं क्या कर रहा हूँ सर, आप ये क्या कर रहे हो बेटे? मैं ये चेक कर रहा हूँ कि आपके पास सन्ड्री एसेट कितने की हैं। आप सभी जानते हैं ना बेटा, एसेट का फॉर्मूला क्या है, asset is equal to liability plus capital. तो लाइबिलिटी गिवन थी आपको, यहाँ पे लाइबिलिटी गिवन थी क्रेडिटर 50,000 और कैपिटल गिवन है आपको कितनी 48,000, तो ये कितना आ गया 98 आ गया बच्चों। हाँ सर 98 आ गया। लाइबिलिटी साइड की टोटली 98 बनती है और एसेट साइड हमारे पास कैश दिया है 3,000, तो 95,000 हमारे पास सन्ड्री एसेट्स आ गए। देखा आपने बैलेंसिंग फिगर, क्योंकि बैलेंस शीट की दोनों साइड सेम होती हैं, तो सन्ड्री एसेट 95 की है आपकी, सन्ड्री एसेट आपकी 95 की है। लिख दी मैंने सन्ड्री एसेट यहाँ पर। बेटे आपको पता था ना कि हम एसेट भी क्लोज करते हैं, हाँ सर पता तो है हमारे को, तो 95,000 की सन्ड्री एसेट क्लोज कर दी हमने। फिर ये क्या कहते हैं, कहते हैं asset realised at 12% less. अब बेटे बाय कैश हम करेंगे, आपको याद है बाय कैश एसेट रियलाइज करेंगे। एसेट रियलाइज 95 की एसेट थी बच्चों, और ये क्या कह रहे हैं 12% लेस। तो जल्दी से बताओ आशुतोष, 95,000 का 12% कितना होता है, जल्दी बताओ बेटे, शाबाश। हाँ हाँ कल भी आपने टोटली बताई थी मुझे, बहुत सारी कैलकुलेशन बताई थी आपने, आज भी बता दीजिए। तो 95,000 का माइनस ट्वेल्व परसेंट कर लेते हैं, ये एट्टी थ्री सिक्स हंड्रेड आता है, eighty three six hundred, eighty three six hundred, ninety five thousand का ट्वेल्व परसेंट लेस कर, लिखा हुआ ना बेटे यहाँ पे, कहते हैं टोटल, देखिए ध्यान से पढ़ लीजिए, on dissolution of the firm its balance sheet में टोटल क्रेडिटर गिवन थे फिफ्टी थाउजेंड, वो हमने क्लोज कर दिए, टोटल कैपिटल गिवन थी फोर्टी एट, वो बेटा उसके बेसिस पे हमने सन्ड्री एसेट का बैलेंस निकाल लिया। आप सभी जानते हैं बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड में क्रेडिटर्स आएंगे, कैपिटल भी लाइबिलिटी साइड में आएगी, कैश एसेट साइड में आएगा और बैलेंस सन्ड्री एसेट आ गई, राइट। फोर्टी एट प्लस फिफ्टी नाइनटी एट बनता है बच्चों, नाइनटी एट में से हम थ्री थाउजेंड कैश माइनस कर ली तो नाइन्टी फाइव सन्ड्री एसेट आ गई, सन्ड्री एसेट क्लोज कर दी हमने, और ये कहते हैं सन्ड्री एसेट को हम रियलाइज कर रहे हैं ट्वेल्व परसेंट लेस पे, तो ट्वेल्व परसेंट लेस का मतलब क्या है बच्चों, नाइन्टी फाइव थाउजेंड की सन्ड्री एसेट थी, इसका अगर आप ट्वेल्व परसेंट निकालते हैं तो ये आता है eleven thousand four hundred, eleven thousand four hundred ये आता है आपके पास, राइट। देखिए आपने, और यहां से आप बच्चों ये क्रेडिटर भी पे कर दो टू बैंक, क्रेडिटर तो आपके पे ही हो गए, कैंसिल हो गए बच्चों, टू बैंक पे कर दिए, बस खत्म बेटा, खत्म। अब आपको प्रॉफिट और लॉस निकालना है सिर्फ, that's all, निकाल लीजिए बेटे। तो आपके पास में कितना आ रहा है जरा चेक कर लीजिए, तो fifty thousand plus ninety five thousand minus fifty thousand minus eighty से थ्री सिक्स हंड्रेड, और ये आपके पास ग्यारह चार सौ आ गया, इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड। लॉस आपका आता है इलेवन थाउजेंड फोर, तो आंसर आप कर देंगे eleven thousand four hundred loss, that's all. ये तो आपको पता है बच्चों, देखो बड़ा इजी है, मैं एक शॉर्ट वर्ड सिखा दूं, शॉर्ट वर्ड बताऊं आपको मैं। लाइबिलिटी आपको पे करनी पड़ती है, इसको लिखने की जरूरत ही नहीं थी आपको। आपको तो सिर्फ क्या करना है, एसेट निकालनी है और उसमें से लॉस माइनस करो। देखो ना बेटा, एसेट सेवन नाइन्टी फाइव की थी, बेची आपने एटी थ्री सिक्स हंड्रेड में थी, तो ये आपका लॉस आ गया, दैट्स ऑल, खत्म, सिंपल। ऐसे भी कर सकते थे आप, ऐसे भी कर सकते थे, पर इसमें ये इंपॉर्टेंट था वर्किंग नोट। क्यों इंपॉर्टेंट था? Because हमें सन्ड्री एसेट गिवन नहीं थी, तो हमने क्या किया, हमें सन्ड्री एसेट गिवन नहीं थी बेटे, हमने क्या कर लिया, एक बैलेंस शीट प्रिपेयर कर ली हमने। क्रेडिटर फिफ्टी थाउजेंड के थे, कैपिटल फोर्टी एट की थी, लाइबिलिटी साइड टोटलिंग आपकी नाइन्टी एट आ रही है बेटा, उसमें से कैश माइनस कर लिया, कैश गिवन था आपको, तो बैलेंस आपकी सन्ड्री एसेट आ गई। सन्ड्री एसेट क्लोज कर दिया आपने, क्रेडिटर क्लोज कर दिए, क्रेडिटर को पे कर दिया, सन्ड्री एसेट बेच दी, आपका बाकी लॉस आ गया। नोट करो जल्दी, शाबाश बेटे, जल्दी से नोट करो, फिर आगे स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड पे आइए। क्वेश्चन नंबर थर्ड, कुछ एक सम मैं करवा रहा हूँ आपको, लेकिन बाकी फिर सारे सम आपने करने हैं, याद रखना बेटा, सारे सम मैं नहीं करवाऊंगा क्योंकि प्रैक्टिस तो करनी है ना आप लोगों ने। हाँ जी सर बिल्कुल ठीक है। On dissolution of a firm sundry creditor rupees eight thousand, these were paid at discount five percent. बेटे पेमेंट की एंट्री क्या पास करेंगे, आप सभी को आती है। Question number three, realisation account debit, realisation account debit to bank. ये तो एंट्री बेटा पेमेंट की होती है, लाइबिलिटी पेमेंट की एंट्री ये होती है। अब क्रेडिटर हमारे पास थे एट थाउजेंड रुपीज़ के, हम इनको बच्चों पे कर रहे हैं फाइव परसेंट डिस्काउंट पे, कितना आ गया डिस्काउंट बच्चों हमारे पास? ये आ गया फोर्टी रुपीज़ आ गया डिस्काउंट, नहीं फोर हंड्रेड आएगा ना, तो फोर हंड्रेड डिस्काउंट निकाल लिया हमने। हाँ सर बिल्कुल, तो सेवेंटी सिक्स हंड्रेड हम पे कर देंगे, तो seventy six hundred, that's all. ये क्वेश्चन नंबर हमारा थ्री कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर पे आइए प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर फोर देखें क्या कहता है। On dissolution of the firm, there was an unrecorded asset rupees 2000 which was taken over by partner, uh, at rupees 25. बेटे जितने भी लिया है उसकी एंट्री पास करनी होती है, तो इसकी एंट्री होती है एसेट टेकन बाय पार्टनर। आपको याद होगा partners capital account debit to realisation, हमने एंट्री कर रखी है बच्चों। एसेट टेकन बाय पार्टनर 2500 से एंट्री पास करें। बेटे एसेट थी कितने की, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पार्टनर ने कितने में टेक ओवर करी ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर के बाद क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। ऑन Dissolution of the नहीं, on the basis of the following data how much final payment to partner on dissolution of the will be made. Debit balance in capital account rupees fourteen thousand. बच्चों ये इन्होंने पूछा है कितनी पेमेंट करनी है हमने पार्टनर को, तो उसके लिए आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ही बनाना पड़ेगा या फिर क्रेडिट माइनस डेबिट आपको याद होना चाहिए। तो कैपिटल बैलेंस कितना गिवन था, देखो capital balance brought down given था, आप रफली कर सकते हो फोर्टीन थाउजेंड, ये कैपिटल बैलेंस गिवन था। Since his share of profit on realisation forty three thousand उसका शेयर था, फोर्टी थ्री आपका रियलाइजेशन का प्रॉफिट था उसका by realisation, okay sir forty three thousand था। Firm's asset taken over by him seventeen thousand, seventeen thousand की उसने बेटे फर्म की एसेट ली थी। Asset taken by firm's asset taken by partner, seventeen thousand की एसेट ली थी उसने। एक मिनट, कैपिटल का शायद डेबिट बैलेंस है बेटो, भाई इसमें कैपिटल का डेबिट बैलेंस है ना, बड़ा क्लियर मेंशन था। इसको नीचे लाओ पहले यहाँ पे, ये क्या था, कैपिटल का डेबिट बैलेंस था ब्रॉड डाउन, तो इस तरफ आएगा to balance brought down, capital का डेबिट बैलेंस था बच्चों फोर्टीन थाउजेंड, ओके ये लिख दिया हमने यहाँ पे डेबिट बैलेंस था। Share of profit on forty three यहाँ पे आ गया। Firm asset taken by him seventeen thousand to realisation, उसने एसेट ली थी, बस खत्म। और फिर कहते हैं अब आप बताइए उसे फाइनल पेमेंट हम कितनी करेंगे, तो बस टोटलिंग कर डालेंगे बेटे, ये फोर्टी थ्री टोटल आ रहा है, ये कैपिटल का बना के निकालना होता है कि पेमेंट कितनी करनी है पार्टनर को। फोर्टी थ्री टू बैंक, भाई टू बैंक आप निकालिए जल्दी से बैलेंस। फोर्टी थ्री थाउजेंड में से बच्चों आप माइनस कर डालेंगे, सात चार ग्यारह, थर्टी वन थाउजेंड, बताओ बेटे कितना आ गया, I think twelve thousand आएगा, तो ट्वेल्व थाउजेंड आपने उसको पेमेंट कर देनी है, तो ट्वेल्व, देखा ये आपका आंसर आ गया। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है रुपीज़ ट्वेल्व थाउजेंड, ऐसे आपने आंसर लिखना है।
अब ये बात समझ लीजिए, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट था, हमें ये कैपिटल का डेबिट बैलेंस गिवन था, डेबिट बैलेंस, तो आप डेबिट साइड पुट कर देंगे। अगर ये क्रेडिट बैलेंस होता बेटा तो हम इसको फिर यहाँ पे इधर पुट करते, यहाँ पे पुट करते, ये ध्यान रखना। अगर किसी आगे कोई क्वेश्चन और ऐसा आए आपको और वहाँ पे क्रेडिट बैलेंस दिया तो क्रेडिट साइड पुट कर देंगे, डेबिट बैलेंस को डेबिट साइड पुट कर देंगे, that's all. ये क्वेश्चन नंबर हमने कर लिया फिफ्थ। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमें क्या कहता है, if total asset rupees two lakh, total liability rupees forty thousand, amount lies on the sale of asset one lakh seventy five, expenses. Profit पूछा है बेटे, बड़ा इजी है बच्चों, प्रॉफिट पूछा आपसे इन्होंने, क्या कर लेंगे इस टाइप के क्वेश्चंस के अंदर। क्वेश्चन नंबर है ये सिक्स, एक रफली रियलाइजेशन अकाउंट बेटे हमने बना लिया। टोटल एसेट थी आपके पास टू लाख रुपीज़ की, ये क्लोज कर दी। लाइबिलिटीज थी फोर्टी थाउजेंड, ये भी क्लोज कर दी हमने। उसके बाद amount lies on sale of asset, asset से कितने पैसे मिले आपको वन लाख सेवेंटी फाइव, ये हमने बाय कैश कर दिया। एक और ये क्रेडिट आपको पे करने पड़ेंगे बच्चों फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के, और एक्सपेंसेस पे करना पड़ेगा आपको three thousand rupees, that's all. बस टोटलिंग कर डालेंगे। अब आप टोटलिंग करके प्रॉफिट और लॉस निकाल लेंगे। हाँ जी बेटे, which side is more, I think आपकी डेबिट साइड बढ़िया आ रही है, तो two lakh forty three thousand totalling आ गई, two lakh forty three thousand. इसमें से आप माइनस कर लो भाई, two lakh forty three thousand total आपका आता है, इसमें से टू लाख शायद फिफ्टीन थाउजेंड बन रहा है ये, हाँ जी फिफ्टीन बन रहा है, ट्वेंटी एट थाउजेंड आपका आंसर आ गया, ट्वेंटी एट आपका लॉस आता है, यही आपका आंसर है बच्चों, that's all. देखा आपने कितना इजी था। क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। इस तरह से क्वेश्चंस ट्राई करने हैं बच्चों हमने। क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद आप क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाइए। आपने ये सारे सम ट्राई करने हैं, जितने हो जाते हैं मैं करवा रहा हूँ, बाकी आपने ट्राई करने हैं। हाँ सर हम ज़रूर ट्राई करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कहता है, आओ देखते हैं। In the balance sheet total debtor appear fifty thousand, provision is fifteen hundred. How much amount will be realised from debtors if bad debt is, uh, ten thousand and remaining debtors realise. देखो बेटा आपको बताया था हम डेटर को दिखाते हैं अपोजिट साइड, डेटर आते हैं आपके एसेट्स में जो दिए होते हैं डेटर्स माइनस प्रोविजन हमें गिवन था फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का, बाहर गिवन था फोर्टी एट फाइव हंड्रेड। बट आपको याद होगा जब हम राइज अकाउंट प्रिपेयर करते हैं ना बेटे, तो हम वहाँ पर डेटर कितने क्लोज करते हैं फिफ्टी थाउजेंड, ये आपको याद होगा, फिफ्टी क्लोज करते हैं ऐसे। और जो ये प्रोविजन है बच्चों ये जाता है आपका अपोजिट साइड बाय प्रोविजन, हम दिखाते हैं इसको अपोजिट साइड फिफ्टीन हंड्रेड, ये मैं बता चुका हूँ आपको।
जब हम रियलाइजेशन अकाउंट प्रिपेयर करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, एसेट आप फिफ्टी थाउजेंड की क्लोज करते हैं और प्रोविजन आपका जाता है अपोजिट साइड, ये आपको पता है। यस सर, बिल्कुल पता है हमें। अब यहाँ पे क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन नंबर सेवन है ना ये हमारा, हाँ सेवन है। कहते हैं how much amount will be realise from debtor, debtor से कितने पैसे मिलेंगे आपको ये बताना है। तो देखो बेटे, डेटर हमके पास ग्रॉस डेटर कितने हैं, फिफ्टी थाउजेंड के डेटर थे आपके पास, उसमें से लेस करो पहले बैड डेट। कहते हैं if bad debt amount rupees ten thousand, okay ten thousand के तो डेटर बेटे बैड डेट आप लेस करेंगे पहले, ये बैड डेट थे, बैड डेट पे लेस कर लीजिए तो फोर्टी के डेटर बचे आपके। अब इसमें भी डिस्काउंट है प्यारे बच्चों, कितना फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट डिस्काउंट निकाल लीजिए, ये कितना आ गया टू थाउजेंड डिस्काउंट आ गया। तो इसका मतलब थर्टी एट थाउजेंड आपसे रियलाइज करेंगे डेटर्स, तो आंसर थर्टी एट आएगा, थर्टी एट is your answer. देखा आपने। अब इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन क्या होती है, बच्चे गलती कहाँ करते हैं, बच्चे प्रोविजन को भी लेस करते हैं, बट प्रोविजन को बेटे कभी लेस नहीं करते, ये अपोजिट साइड आता है Dissolution में। प्रोविजन को हम, आपको याद होगा, हम जो एसेट क्लोज किया करते थे वो हम हमेशा ग्रॉस वैल्यू पे क्लोज करते थे, ग्रॉस वैल्यू पे। तो डेटर आपने फिफ्टी थाउजेंड के लेने हैं, उसमें से बैड डेट लेस किया आपने पहले टेन थाउजेंड रुपीज के, फिर बैलेंस आ गया फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद ये कहते हैं डिस्काउंट है फाइव परसेंट का, debtors realised at five percent discount, तो डिस्काउंट लेस कर लिया बच्चों हमने फाइव परसेंट, this is two thousand, तो थर्टी एट थाउजेंड आपका आंसर आ गया। तो आप आंसर लिखेंगे सेवन्थ क्वेश्चन का थर्टी एट थाउजेंड, that's all. कोई डाउट बेटे यहाँ तक? उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन भी हो गया। सर कुछ और भी करा दीजिए, अभी टाइम है। चलो कोई बात नहीं बेटे, क्वेश्चन नंबर एट कर लेते हैं। तो कोशिश करना कि जी मैक्सिमम आप लोग ट्राई करें, और क्योंकि जो आप करेंगे बेटे वही काम आना है, है ना। There is a contingent liability for B R receive from Ashok rupees twenty thousand and discounted with the bank. Ashok become insolvent, seventy five paisa rupees receive from his private state. How much amount will be debit and credit realisation account? लो प्यारे बच्चों, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहली बात तो आपको ये बता देते हैं, यहाँ पे कहते हैं there was a contingent liability for B R receive from Ashok rupees twenty thousand, uh, and discounted with the bank. तो ये कंटिजेंट लायबिलिटी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की थी। Ashok become insolvent, Ashok become insolvent, seventy five paisa is receive from his private state. Okay, how much amount will be debited and credited to realisation account? बेटे जब हम लायबिलिटी क्लोज करेंगे तो आपने लायबिलिटी जो क्लोज करनी है वो तो आपको पता है कि ट्वेंटी थाउजेंड से आपने क्लोज करनी है, ये तो पता है आपको, तो ये तो आपके डेबिट साइड में अमाउंट आएगा, राइट। और उसके बाद आप पेमेंट कितना कर रहे हैं बच्चों उनको, अ, अब आपको पेमेंट कितना करना पड़ेगा, कहते हैं how much amount will be debit and credit to realisation account.
Ashok become insolvent and seventy five पैसा उससे हमें मिल गया। कितना बेटे मिल गया? तो ट्वेंटी थाउजेंड की लाइबिलिटी आपको, मतलब जब आप लाइफ में ऐसे बनाएंगे ना बच्चों, तो आपको बैंक को तो पूरा पे करना पड़ेगा, टू बैंक, तो बैंक को तो पूरा आपको ट्वेंटी थाउजेंड पे करना पड़ेगा, लेकिन आपको कितना पैसा मिल गया बाय कैश या बाय बैंक या बाय कैश, कितना मिल गया आपको? फिफ्टीन थाउजेंड बेटे मिल गया। सर ये कुछ बात समझ नहीं आई, मैं समझाता हूँ ना बेटा। देखो आप इस तरह समझना बेटा, ये कंटिजेंट लायबिलिटी थी बीस हज़ार रुपये की, एक बिल था आपको रिसीव हुआ, हमने वो बिल बैंक से डिस्काउंट करवा लिया, हमने वो बिल बैंक को देके पैसे ले लिए और वो बिल डिसऑनर हो गया, तो बैंक तो हमसे पैसे मांगेगा, तो बैंक को हमने पूरे ट्वेंटी थाउजेंड बेटा पे कर दिए। देखो ये इसकी एंट्री होती है, first entry realisation account debit, realisation account debit to bank. बेटे बैंक को हमने पूरे ट्वेंटी थाउजेंड पे कर दिए। इसकी नरेशन पता है क्या बनती है? Being bill dishonour, being bill dishonour amount paid to bank, amount paid to bank, being bill dishonour. बेटे बिल डिसऑनर हुआ था, जैसे ही बिल डिसऑनर हुआ तो हमने बैंक को पे करना है, जैसे ही बिल डिसऑनर होगा हम बैंक को पे करेंगे, तो ये हमने बैंक को पे करा है। उसके बाद जो अशोक था, जो पार्टनर था, वो कहते हैं वो इंसॉल्वेंट हो गया था, लेकिन उसने हमें 75 पैसा इन अ रुपी पे कर दिया। ये 75 पैसा, 75 पैसा इन अ रुपी, इसका मतलब क्या होता है भाई? इसका मतलब क्या होता है? तो बच्चों मैं बता दूं आपको, इसका मतलब होता है 75%, क्योंकि आप सभी जानते हैं एक रुपए में कितने पैसे होते हैं? 500। कम ऑन आशुतोष, एक रुपए में 100 है ना, 100 होते हैं ना बेटा। तो 75 पैसा उसने पे कर दिया, तो इसका मतलब 75 अपॉन 100 यानी 75% पे कर दिया। तो 20,000 की लायबिलिटी थी बच्चों, उसने 75% हमें पे कर दिया, तो मतलब कितना पे कर दिया? 15,000। ये हमने यहाँ बाय कैश कर दिया या बाय बैंक। देखा आपने, मतलब हम बैंक को पूरा पे करेंगे, लेकिन हमें आशुतोष ने कितना पे किया? 15,000। तो जो हमने बैंक को पे किया उसकी एंट्री होती है realisation account debit to bank, तो टू बैंक। और जो हमें आशुतोष ने पे किया उसकी एंट्री होती है कैश अकाउंट डेबिट या bank account debit to realisation, तो वो बाय बैंक यहां पे आ गया। तो ये देखिए आप, ये डेबिट का आंसर है आपका और ये क्रेडिट का आंसर है। That's all प्यारे बच्चों। फिर भी डाउट होगा तो जरूर पूछा करो, मैं रिपीट भी कर दूंगा। ये हमने बैंक को पे किया 20,000, जो लाइबिलिटी थी जो हमने बिल बैंक से डिस्काउंट करवाया था और वो बिल डिसऑनर हो गया, तो भाई बैंक तो हमसे पैसे मांगेगा ना। हमने बिल बैंक से डिस्काउंट करवाया था, वो बिल डिसऑनर हो गया, तो बैंक तो हमसे पैसे मांगेगा बच्चों। तो ये हमने बैंक को पे किए रियलाइजेशन टू बैंक 20,000। और उसके बाद लेकिन आशुतोष की समझ में आ गई बात और उस, उसने हमें 75 पैसा इन अ रुपी पे कर दिया। ये 75 पैसा इन रुपी क्या होता है? That is 75%। तो 75% हमें पैसे मिल गए, तो जो 75% हमें मिले वो हमने बाय बैंक कर दिया, बाय कैश कर दिया, दैट्स ऑल, सिंपल। कितना इजी देखो क्वेश्चन था। सर और एक और करवा दीजिए भाई, तो बे तो लाल लालच दिखा रहे हो आप मुझे, इतने सारे क्वेश्चन आप मुझसे मांग रहे हो, खुद भी कुछ करोगे कि नहीं करोगे? चलो कर देते हैं, बच्चे करें क्वेश्चन नंबर 9 कर दो, ये लास्ट है। चलो ठीक है। How much amount will be paid to creditor 25 if 5000 of the creditor were not be paid and remaining creditor agree discount 5% less value. देखो प्यारे बच्चों, क्रेडिटर तो थे फाइव ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के, लेकिन 5000 को हमें पे नहीं करना, या वो हमें ट्रेस नहीं हुए उनको हमने पे नहीं करना, तो ठीक है मैं माइनस कर लो। कहते हैं how much amount will be paid to creditor for rupees 25 if 5000 of creditor are not to be paid. 5000 को आपने पे नहीं करना, मतलब वो ट्रेस नहीं हुए होंगे, तो ठीक है हम लेस कर दिए। अब रिमेनिंग क्रेडिटर को हम 5% डिस्काउंट पे पे कर रहे हैं, तो 5% डिस्काउंट बच्चों कितना होता है? 500, कम ऑन बेटे 1000, 20,000 का 5%, तो अब 19,000 हम पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे आंसर क्वेश्चन नंबर 9 का क्या हो जाएगा आपका, रुपीज 19,000 आप पे कर रहे, क्रेडिटर को पे कर रहे हैं, आपका आंसर आ गया। लो भाई क्वेश्चन नंबर 9, बच्चों आपने लास्ट कहा था, ये गलत बात है, चीटिंग कर रहे हो आप लोग। चलो सर ये सबसे लास्ट है क्वेश्चन नंबर 10। भाई अब ये लास्ट होना चाहिए, बाकी सब आपने भी तो करने हैं कुछ। कहते हैं P is a partner to is to bear all expense on realisation for which he wish to pay rupees 2000। बेटे आपको मैंने बताया था कि जब भी हम किसी पार्टनर को कोई रेमुनरेशन पे करते हैं, है ना, P a partner to be bear all expenses on realisation, एक पार्टनर था मिस्टर पी, वो कहता है एक्सपेंसेस मैं अपने आप पे कर लूंगा, उसके, उसको हमने 2000 रुपये दिए, पार्टनर को 2000 रुपये दिए हमने, okay. P had pay realisation expenses 25। बच्चों जब भी हम किसी पार्टनर को कोई रेमुनरेशन देंगे ना, उसकी एंट्री होती है realisation account debit to partners capital account. हमने प्यारे बच्चों कितना दिया है इसको रेमुनरेशन, 2000, 2000, 2000, हमने उसको रेमुनरेशन पे कर दिया। अब आप यहां पर नोट कर लेंगे एमएसबी, आप नोट कर लेंगे सर क्या नोट करना है, आप यहां पे नोट करेंगे in this case, in this case dissolution expenses या फिर realisation expenses personally, personally borne by partner itself. अगर किसी पार्टनर को आपने रेमुनरेशन पे की है तो एक्सपेंसेस वो पर्सनली बियर करेगा, यानी कि हम दो ट्वेंटी फाइव के जो एक्सपेंसेस थे हमने इस 2500 की कोई एंट्री पास, कोई एंट्री पास नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि हमने उसे रेमुनरेशन दे दी है, दैट्स ऑल, सिंपल।
अगर हम किसी पार्टनर को रेम्यूनरेशन दे रहे हैं तो उसकी एंट्री आपने पास करनी है, तो ये एंट्री आपने जरूर पास करनी है, realisation account debit to partners capital account, remuneration की एंट्री। लेकिन उस केस में अगर लिखा हुआ एक्सपेंसेस बॉर्न बाय पार्टनर है तो आपने उसकी एंट्री पा-, एंट्री पास नहीं करनी। तो ये क्वेश्चन नंबर 10 तक मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं बच्चों आपको। अब 11 से 28 आप ट्राई करेंगे।